नमस्कार किसान साथियों, आज हम बात करेंगे tarbuj के बारे में। watermelon के नाम से भी जाना जाता है, tarbuj के नाम से भी जाना जाता है किसान साथियों। तो आज हमने लेके आ चुके हैं दो कंपनी की वैरायटी के बारे में, इनका फुल रिव्यू देंगे आपको किसान साथियों। तो पहले हमारे सामने में कंपनी दिख रही है syngenta कंपनी का। syngenta कंपनी का जो Augusta है किसान साथियों वो है, यह एक हाइब्रिड वैरायटी है किसान साथियों। तो यह tarbuj का बीज आपको बहुत ही अच्छा है किसान साथियों। यह एक गोले साइज में आता है, यह गोले आकार में आता है किसान साथियों। तो इसके बाजू में आपको seminis ब्रांड का madhav दिख रहा होगा। यह madhav लंबा होता है, कैप्सूल के आकार का होता है किसान साथियों। तो इसके बारे में हम थोड़ी सी बात कर ले, चर्चा कर ले किसान साथियों। उससे पहले हम आपको रेट दिखा दें। स्क्रीन में आप देख सकते हैं रेट, डेट। और किसान साथियों आपको syngenta वाले कंपनी में, syngenta कंपनी में आपको बीज की क्वांटिटी भी बता देगा। तो इसमें 800 नग बीज हैं किसान साथियों और साथ में 37 ग्राम है ये। और यहाँ पे जहाँ पे seminis का है तो seminis में यह 10 ग्राम का पैकिंग है, कैप्सूल वैरायटी है। और आप इसके बारकोड से पता कर सकते हैं कि यह ओरिजिनल है कि नकली है। फुल रिव्यू इससे पता चल जाएगा आपको। तो किसान साथियों आप अगर स्कैन ना हो तो समझ जाइए कि यह नकली है। और किसान साथियों जो यह है कौन-कौन से राज्यों में लगाया जा सकता है इसके बारे में विशेष बातें बताई है। और यह आप देख सकते हैं इनके बारे में जानकारियाँ। तो यह दोनों फसल आप लगा सकते हैं। जिन किसान भाइयों को गोले साइज में चाहिए तो वह Augusta लगा सकता है और कैप्सूल आकार में चाहिए तो वह madhav लगा सकता है। madhav भी बहुत ही अच्छी वैरायटी है किसान साथियों। हम आगे में बात करेंगे कितने दिनों में फसल दे देता है। तो पहली हार्वेस्टिंग 80 से 90 दिनों में हो जाती है दोनों ही वैरायटियों की। तो किसान साथियों इस वैरायटी का आप प्रयोग कर सकते हैं, यह दोनों वैरायटियों का। तो यह दोनों वैरायटी बहुत ही शानदार है। जिन किसान भाइयों को गोला लगाना है वह syngenta कंपनी का Augusta का प्रयोग कर सकते हैं। जिन किसान भाइयों को कैप्सूल आकार का लगाना है वह seminis कंपनी का madhav का प्रयोग कर सकता है। तो कमेंट करके बताएं आपने प्रयोग कर लिया।